हेलो दोस्तों, इस चैनल में आपका स्वागत है। मैं अमित कुमार और आज हम लोग का टॉपिक काफ़ी महत्वपूर्ण है। इस टॉपिक में आज हम लोग भारत की दो प्रमुख नदी गंगा और यमुना पर चर्चा करने जा रहे हैं और यह चर्चा उन्हें जो अधिकार प्रदान किए गए हैं, या आप ऐसे कह सकते हैं कि उन्हें लीगल पर्सन की तरह अधिकार प्राप्त हुए हैं, और यह फैसला उत्तराखंड की हाई कोर्ट ने दिया। यानी उत्तराखंड की हाई कोर्ट ने इन दोनों नदियों को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया। अब इन दोनों नदियों को क्षति पहुंचाना किसी इंसान को नुकसान पहुंचाना जैसा माना जाएगा। अगर हम लोग पूरे विश्व में बात करें तो यह फैसला सबसे पहले न्यूजीलैंड की अदालत ने वहाँ एक नदी है वांगानुई नदी को दिया था, जिसमें न्यूजीलैंड की अदालत ने वांगानुई नदी को जीवित मानव के समान अधिकार दिए हैं। न्यूजीलैंड की अदालत ने यह फैसला वहाँ की एक जनजाति, यानी न्यूजीलैंड में एक जनजाति है जिस जनजाति का नाम है माओरी, और जो माओरी जनजाति है वह 140 वर्षों तक संघर्ष कर रहे थे इस नदी को जीवित मानव के समान अधिकार दिलाने में। उन जनजाति का मानना यह था कि ये जो नदी है उनकी पूर्वज है या अपना पूर्वज मानते थे, इसीलिए वह संघर्ष कर रहे थे और उनका संघर्ष को अंजाम न्यूजीलैंड की अदालत ने दिया। अदालत ने उन लोगों को यानी माओरी जनजाति को कुछ धनराशि भी उपलब्ध कराई ताकि इस नदी की सेहत में सुधार ला सके। तो इस टॉपिक में आज हम लोग गंगा और यमुना से संबंधित बातें कर लिए और पूरे विश्व में वांगानुई नदी को जो अधिकार मिले हैं उससे संबंधित बातें कर लिए। धन्यवाद।